जय माता की सभी भक्तों को, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि सभी जो हैं सुरक्षित ही होंगे और माँ जगत जननी माँ अम्बे की कृपा सभी के ऊपर बनी हुई है, यही हमेशा आप सभी के लिए दिल से कामना करती हूँ। तो कहते हैं कि आ माँ आ तुझे दिल ने पुकारा, दिल ने पुकारा मैया तू मेरा सहारा, आ माँ आ तुझे दिल ने पुकारा। किस तरह से आपको अपनी कुल देवी को बुलाना है, कुल देवी का आह्वान करना है। अगर आप भी चाहते हो कि माता रानी की कृपा, kuldevi ki kripa आपके घर में हमेशा ही बनी रहे, कभी भी माता रानी आपसे रुष्ट ना रहें और kuldevi ki kripa आप चाहते हो, कुल देवी को मनाना चाहते हो, तो क्या आपको करना चाहिए? बिल्कुल सरल विधि के साथ हमें किस तरह से कुल देवी को मनाना चाहिए, कुल देवी का आवाहन करना चाहिए, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में ही दूंगी। तो मेरे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी ज़रूर Subscribe करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुंच जाए। और आज हम बात करेंगे कुल देवी की सिंपल तरीके की आराधना या पूजा अर्चना हमें किस तरह से करनी होती है। कुल देवी वो होती हैं जो हमारे कुल में यानी कि सात पीढ़ियों से पूजती आ रही है, पीढ़ी दर पीढ़ी हम जो है उस देवी की पूजा अर्चना लगातार कर रहे हैं। हमारे दादा परदादा जो है उस देवी को पूजते आ रहे हैं, वही हमारी कुल देवी कहलाई जाती हैं। और उनकी कृपा अगर हो जाती है तो कहीं भी भटकने की ज़रूरत नहीं होती है। जिसके साथ माँ कुल देवी या कुल बाबा की कृपा होती है उनको भी बहुत सारी चीज़ों का जो है आपको रिज़ल्ट मिलता है। घर में सुख शांति समृद्धि होती है, घर के अंदर माँ लक्ष्मी का भी हमेशा भरपूर कृपा रहती है, घर में सभी देव देवताओं की कृपा हो जाती है जब आप अपनी कुल देवी को मनाते हो, कुल देवी का आवाहन करते हो। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि कुल देवी को मनाने के लिए आपको क्या ऐसा करना चाहिए जिससे जो है माता रानी आपसे कभी भी रुष्ट ना हो और माता रानी की हर भरपूर कृपा आप सभी के ऊपर हो। तो आज मैं जैसे कि हम कहते हैं कि माता रानी का ये दिन हमारा कुल देवी का है, जैसे कि अष्टमी है, सप्तमी है, नवमी है, चौदस है या कोई भी विशेष दिन आपके घर में चलता आ रहा है, पूजता आ रहा है, साल में एक बार पूजते हो या हर छः महीने में एक बार पूजते हो या कढ़ाई माता की लगाते हो, भोग प्रसाद बांटते हो और जैसे कि मतलब भेंट वगैरह कोई देते हो, तो उसमें आपको क्या-क्या करना चाहिए जिससे माता रानी की कृपा आपके घर में हो। और आपको पति पत्नी को मिलकर क्या ऐसा करना चाहिए जिससे आपके बच्चों के अंदर भी ये संस्कार आए, बच्चे भी पहचाने कि हमारी कुल देवी भी हैं और हमारी कुल देवी के बारे में भी हम उन बच्चों को पता होना चाहिए।
बच्चों को वो किस कैसे पता चलता है? कई कई बच्चे ऐसे हैं जिनको पता ही नहीं है कि हमारी कुल देवी कौन है और उनको फिर दोष निकलता है कुल देवी का। ये नहीं होना चाहिए। अगर हम अपने छोटे छोटे बच्चों को आज से ही बताना शुरू कर देंगे कि हमारी कुल देवी भी है और कुल माता की हम पूजा कंटिन्यू करते आ रहे हैं, इस दिन हम जो है माता रानी का भोग लगाते हैं या विशेष भेंट कोई करते हैं, तो ये बात आपने बच्चों को भी तभी पता चलती है जब हम भी कुछ निकालते हैं। तो आपको क्या ऐसा करना है जिससे जो है आपकी कुल देवी हमेशा आपके ऊपर प्रसन्न रहें और आपके ऊपर दया की दृष्टि माता रानी की बनी रहे। तो आपको क्या करना है, आपको जो है जैसे कि आप पूजा पाठ कंटिन्यू करते हो, आपने पति पत्नी जैसे घर के हैं उन्होंने जो है कोई भी जैसे अष्टमी का दिन है या चौदस का दिन है माता का, या नवमी है या सप्तमी को आप मानते हो, उस दिन जो है नहा धो के घर में अपनी पूजा पाठ करनी है और माता रानी से पूरे परिवार ने मिलकर, जैसे बच्चे हैं घर में तो उन बच्चों को भी ज़रूर आरती पूजा में खड़ा कीजिए ताकि बच्चों को भी पता चले कि हमारी भी कोई कुल देवी है और उनकी पूजा किस तरह से मेरे माँ बाप करते हैं। तो उनको भी ये चीज़ का अनुभव होता है और वो भी देखते हैं, संस्कार बच्चों के अंदर आते हैं। तो आपने क्या करना है, पूरे परिवार ने इकट्ठे होके पूजा करनी है माता रानी की। अगर आप कोई आवाहन मंत्र जानते हो, आपको अपनी कुल देवी का आवाहन कैसे करना है, तो वो आवाहन मंत्र आप बोलिए। अगर नहीं जानते हो तो जय अम्बे गौरी की आप आरती कीजिए और उसके बाद जो है आपने पूरे परिवार ने आरती करने के बाद माता की अगर आप भोग प्रसाद लगाते हो, कढ़ाई लगाते हो, तो वो आप प्रसाद में बच्चों को भी दीजिए और लगाइए। अगर नहीं लगाते हो, कुछ भी नहीं पता है, तो जो है आपको नारियल की भेंट देनी चाहिए। नारियल की भेंट से बड़ी भेंट कोई भी नहीं होती है और वो भी माता रानी को स्वीकार होती है। नारियल की भेंट आपको अपनी कुल देवी के नाम पे लगानी चाहिए। किस तरह से लगानी है, आपको जो है नारियल लेना है, पानी वाला जो जटा वाला नारियल होता है उसकी जटाएं छील के आपको उसका नारियल लेना है और उसको अपने मस्तक पर सभी ने लगाना है और माता रानी का आवाहन करना है। जैसे कि माँ शाकुंभरी देवी का आपने आवाहन कर दिया है या बनभौरी माता का आपने आवाहन करना है, माँ वैष्णो का आवाहन करना है, माँ कालिका का आवाहन करना है, उनको उसको जो है नारियल को आपने अपने मस्तक पर लगाना है माता का। और उसके बाद घर के जो जेंट्स हैं उसने भेंट देनी है जय माता की बोल के और जयकारे माँ शेरों वाली का लगा के आप सभी ने जोर जोर से जय माता की जय माता की करके जो है आवाहन करके भेंट देनी है। और उस भेंट को जो जल है उसका पूरे परिवार ने अपने मस्तक पर लगाना है और उसके बाद आपने जो वो नारियल है उसको छीलकर पूरे परिवार ने प्रसाद रूपेण में खा लेना है। इससे आपके घर में माता रानी की कृपा रहेगी। माँ जो है वो आपके भाव की भूखी है, आपके खाने की नहीं है। तो जैसा आप दिखाओगे भाव वैसा ही आपको रिएक्शन मिलता है। जैसे कि हम कहते हैं कि अगर हमारे घर में कोई मेहमान आता है और मेहमान का जैसा हम आदर सत्कार करते हैं उसी तरह से वो मेहमान जब हमें बुलाता है तो वो भी उससे बढ़कर आदर सत्कार हमारा करता है। इसी तरह से आपने जितना आदर और भाव से माता रानी का आवाहन करोगे, उनकी भेंट दोगे, उसी तरह का रिएक्शन आपको भी देगी माता रानी। और आपके घर में कभी भी किसी भी चीज़ की कमी नहीं होगी। कमी होने से पहले ही वो कमी पूरी हो जाती है। इतनी ज़्यादा कृपा माँ कुल देवी की होती है। तो ये मैंने आपको कुछ छोटी सी बातें बताई हैं। बातें बहुत बड़ी बड़ी हैं, कहने के लिए छोटी हैं, क्योंकि जब हमारी kuldevi ki kripa होती है तो सभी देवी देवताओं की कृपा आपके घर में होने लग जाती है, चाहे आप किसी भी देवी देवताओं को मानते हो। तो पितरों की भी कृपा होने लग जाती है जब आपकी कुल देवी प्रसन्न होती है। तो आशा करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और maa ke pyare चैनल को भी जरूर Subscribe करें। बेल आइकन है उसको प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आप तक पहुंच जाए। चलिए, जय माता दी।